हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? आपका मोस्ट welcome हमारे इस क्लास में। और दोस्तों, इस क्लास में हम आपके लिए बात करेंगे how to prepare current affairs notes. दोस्तों, अ, ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जिन्होंने मुझे रिसेंटली फॉलो करना शुरू किया है, बहुत सारे नए बच्चे भी हैं। तो आपको हमेशा एक डाउट रहता है कि यार Current Affairs Ki Notes हम बनाएँ कि ना बनाएँ, और बनाएँ तो कैसे बनाएँ। तो इस पूरे वीडियो में मैं आपके सारे डाउट क्लियर करूंगा। मैं आपको बताऊंगा कि Current Affairs Ki Notes क्यों ना बनाएं, या बनाएं तो क्यों बनाएं और कैसे बनाएं, कितना बनाना है, सब कुछ आपको इस वीडियो में इंफॉर्मेशन मिलेगी दोस्तों। तो सारे बच्चे इस वीडियो को देखें ज़रा ध्यान से, जिनको Current Affairs Ki Notes बनानी है या नहीं बनानी है, ठीक है। चलिए दोस्तों, तो जो हमारा आज का मेन टॉपिक है, तो मेन टॉपिक तो ये है कि यार how to prepare current affairs notes, कि Current Affairs notes हम कैसे बना सकते हैं। लेकिन दोस्तों बड़ी ईमानदारी के साथ, क्योंकि मैं आपका एक एजुकेटर हूँ, मैं आपका बड़ा भाई हूँ, तो मैं आपको एकदम सही गाइडेंस दूंगा दोस्तों, ठीक है, कि Current Affairs Ki Notes आपको बनानी भी चाहिए कि क्यों कि नहीं बनानी चाहिए, ठीक है दोस्तों। देखो यार, अगर मैं अपनी बात करूं, जब मैं आपकी तरह विद्यार्थी था स्टूडेंट, तो मैं Current Affairs Ki Notes बनाता था, मैं बनाता था दोस्तों। क्यों बनाता था दोस्तों? क्योंकि यार मुझे ना एक बड़ी दिक्कत थी मेरे साथ कि मुझसे पीडीएफ पढ़ा नहीं आता, हमेशा कभी नहीं पढ़ता पीडीएफ में। दूसरी बात, मुझे चीज़ें वही याद होती थी जो मेरे हैंडराइटिंग में है, जिसमें मैं कंफर्टेबल हूँ, है ना। तो मेरी ये, मेरा एक वो था, मतलब आप बोल सकते हो कि यार ये एक तरह का, आ, आ, पर मेरे पर्सनालिटी में था कि मुझे देख के कोई पीडीएफ वीडीएफ है या किसी और की हैंडराइटिंग में है, मुझे आज तक वो चीज़ याद नहीं हुई। तो मुझे हमेशा अपनी ही हैंडराइटिंग में वो चीज़ याद रहती थी। और इसका फ़ायदा था दोस्तों, अगर आपने Current Affairs पढ़ा, आपने पढ़ लिया, आपने उसे लिखा, तो आपका दोबारा रिवीजन हो गया दोस्तों। और वैसे भी ये एक बात है, ये एक रिसर्च है कि जब आप कोई चीज़ लिख के याद करते हो तो वो चीज़ें और अच्छे से याद हो जाती हैं। तो ये चीज़ें होती हैं दोस्तों, ठीक है। हाँ, हमारा जो टाइम था ना, वो टाइम थोड़ा सा अलग था। हमारे टाइम पर जीए जो थी वो 40 नंबर की एग्जाम में आती थी और हमारे टाइम पर प्री मेंस नहीं था। तो हमारे टाइम पर ये मोटिवेशन था कि अगर हमने, हमने जीए में अच्छा कर लिया तो हमारा सिलेक्शन हो जाएगा। तो अब दोस्तों टाइम बदल चुका है और आज के टाइम पर पहले आप प्री क्वालिफाई करते हो जिसमें आपकी जीए नहीं आती है, फिर आप मेंस क्वालिफाई करते हो, है ना। मेंस में जीए आपके एग्जाम में आती है। तो ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जो कि डेडिकेटेड Current Affairs प्री के बाद पढ़ते हैं, ऐसे बहुत सारे बच्चे होते हैं। अब जो बच्चा प्री के बाद पढ़ रहा है वो नोट्स कैसे बनाएगा, वो नोट्स कहाँ बना पाएगा? तो अगर आपका माइंडसेट ये बोलता है कि भैया जीए हम प्री के बाद पढ़ें, तो आप जरूर नोट्स नहीं बनाओगे, ये तो क्लियर है। हाँ, हालांकि दोस्तों फिर से मैं बोलूँगा, अगर आपको एग्जाम में सिलेक्शन लेना है तो जीए मेंस में तो आती है। तो ये थोड़ा माइंडसेट आप छोड़ दें कि यार प्री के बाद हम जीए पढ़ेंगे, हम मेंस पढ़ेंगे। अगर आप इस पर आज भी टिके हुए हो तो आप अपने साथ गलत कर रहे हो दोस्तों, ठीक है। चलिए, पहली बात मेरी ये थी दोस्तों कि मैं क्यों नोट्स बनाता था। तो ऐसे बहुत सारे बच्चे आज भी हैं जिनको सेम मेरी प्रॉब्लम होगी दोस्तों। तो अगर आपको लगता है दोस्तों, देखो याद करने की बात करते हैं, हाँ, बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो केवल देख के याद कर लेते हैं, लेकिन बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो लिख के याद करते हैं। तो जो लिख के याद करते हैं तो उनको तो नोट्स बनानी चाहिए। ऐसे बच्चे जिन्हें केवल अपनी हैंडराइटिंग में, अपनी हैंडराइटिंग में चीज़ें चाहिए, वो नोट्स बना सकते हैं दोस्तों। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो बिल्कुल परफेक्शनिस्ट होते हैं, आपको हर चीज़ बिल्कुल एक्यूरेटली चाहिए, तो वो बच्चे भी current affairs Ki Notes बना सकते हैं। क्यों दोस्तों? यह मैंने एक्यूरेटली बात क्यों की वो मैं आपको आगे समझाऊंगा। हाँ दोस्तों, ऐसे बच्चे जिनको पीडीएफ से जिनका हो जाता है वो चाहे नोट्स ना बनाए, क्योंकि आपको नोट्स तो हम प्रोवाइड करते ही हैं। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। तो अब हम बात करेंगे उन सारे बच्चों से जिन्हें current affairs Ki Notes बनानी है दोस्तों। ठीक है, देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे आपसे आपके मोटिवेशन के लिए। आपके मोटिवेशन के लिए मतलब दोस्तों कि जीए की नोट्स हम क्यों बनाएं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि यार जीए प्री के बात कर लो। देखो दोस्तों, अगर आपको बैंक एग्जाम क्वालिफाई करना है तो जनरल अवेयरनेस आपको कहां कहां मिलेगी और कितने नंबर की मिलेगी। ठीक है दोस्तों, पहले हम बात करेंगे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की। यहां पर हम पीओ की बात करेंगे और क्लरिकल की दोस्तों बात करेंगे। ठीक है, देखिए अगर State Bank of India PO की बात करें गाइस, तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने अपना पैटर्न चेंज कर दिया है। अब ये आपसे 50 क्वेश्चन पूछते हैं 60 नंबर के, 60 मार्क्स के दोस्तों क्वेश्चन, यानी 50 नंबर ऑफ क्वेश्चंस होंगे और 60 मार्क्स के क्वेश्चन बनेंगे। यानी State Bank of India PO दोस्तों सबसे बड़ा एग्जाम, सबसे टफ एग्जाम भी हम बोल सकते हैं, है ना। लेकिन दोस्तों स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में सेक्शनल कट ऑफ नहीं होती। अगर आपने जीए में 60 नंबर की जीए है, अगर आपने अच्छा कर लिया तो आपका सिलेक्शन श्योर एंड शॉर्ट हो जाएगा दोस्तों। हाँ, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के लिए दोस्तों यहां पे 50 क्वेश्चन आपके आते हैं 50 मार्क्स के, यानी कि 50 मार्क्स दोस्तों। यानी अगर आपको State Bank of India qualify करना है तो आपको जीए अच्छे से पढ़ना ही पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों ऐसा होता है, हो सकता हो आपकी मैथ्स अच्छी ना हो या रीजनिंग या इंग्लिश, आप तीनों सब्जेक्ट में एकदम टॉपर नहीं बन सकते हैं। तो जहां भी गड़बड़ी होती है आपकी मैथ्स में या रीजनिंग में, आप जीए से स्कोर कर सकते हैं दोस्तों। अगर हम आईबीपीएस पीओ और एसबीआई पीओ की बात करें तो इस बार के एग्जाम में मैथ्स का लेवल बहुत हाई आया था। अगर आपके क्वेश्चंस वहां नहीं बन रहे हैं, अगर आप वहां से मार्क्स सिक्योर नहीं कर पा रहे हो तो जीएस से मार्क्स सिक्योर करके सिलेक्शन ले सकते हो। तो अगर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया निकालना है तो आपको जीए अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। क्या प्री क्या मेन डजंट मैटर, आपको जीए पहले से पढ़ना पड़ेगा दोस्तों। ठीक है, चलिए तो ये तो बात हमने की स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की। ठीक है, अब दोस्तों हम बात करेंगे आपसे आईबीपीएस की। ठीक, अगर हम आईबीपीएस पीओ की बात करें दोस्तों और क्लरिकल की बात करें तो देखिए अब स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने अपना नया पैटर्न निकाल दिया है और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया कोई चेंज करता है तो आईबीपीएस भी करता है, लेकिन अभी तक चेंजेस नहीं हुए हैं। तो आईबीपीएस पीओ का लास्ट जो पैटर्न था वो देख लीजिए दोस्तों। अगर हम पीओ की बात करें तो 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स, क्लरिकल की बात करें दोस्तों 50 क्वेश्चन, सॉरी 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स, यानी कि अगर आपको आईबीपीएस क्लरिकल क्वालिफाई करना है तो यहां भी आपकी 50 नंबर की जीए आती है। हाँ, पीओ में 40 नंबर की आती है, लेकिन क्लरिकल में 50 नंबर की जीए आती है। तो आईबीपीएस क्लर्क में जीए का जो रेशियो बढ़ जाता है दोस्तों, ठीक है। अगर आपको क्लरिकल क्वालिफाई करना है तो आप तुक्का नहीं मार सकते, 50 नंबर है यार दोस्तों, यानी क्लरिकल के लिए भी आपको जीए अच्छे से पढ़ना पड़ेगा दोस्तों, ठीक। अच्छा, आगे बढ़ते हैं गाइस। अब हम आपसे जो बात करने वाले हैं वो बात करने वाले हैं about the RRB, RRB PO, RRB clerk दोस्तों, ठीक है। तो इन दोनों में जीए 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स और 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स के ही आते हैं इसमें जीए दोस्तों, यानी यहां पर आपका 40 नंबर की जीए आती है। ये तीन बड़े एग्जाम जिनकी बात हम करते हैं दोस्तों। इसके अलावा अगर आप बात करें आरबीआई की, तो आरबीआई असिस्टेंट की बात करें दोस्तों तो इसमें भी आपके 40 नंबर की जीए आती है दोस्तों, ठीक है। तो कहने का मतलब दोस्तों कि 40 नंबर, 50 नंबर, 60, अगर आपको एसबीआई पीओ क्वालिफाई करना है 60 नंबर की जीए है, एसबीआई क्लर्क 50 नंबर की जीए। तो दोस्तों कहने का मतलब यह होता है कि आपका जो एग्जाम का पैटर्न इस समय चल रहा है, तो हम देख रहे हैं कि पीओ लेवल पर क्वांट बड़ी टफ आ रही है, हम मेंस की बात कर रहे हैं, तो आप जीए में अच्छा स्कोर करके अपना नंबर जो है वो बढ़ा सकते हैं, आप मेरिट में आ सकते हैं। तो जनरल अवेयरनेस दोस्तों हमें क्यों पढ़ना चाहिए, क्योंकि अगर हमें एग्जाम में सिलेक्शन लेना है, हमें हम सिलेक्शन के लिए पढ़ते हैं, तो जनरल अवेयरनेस को हमें बिल्कुल पहले दिन से पढ़ना चाहिए। अगर आप नोट्स बना रहे हैं तो नोट्स कैसे बनाएंगे मैं बाद में दिखाऊंगा। अगर आप नोट्स नहीं भी बना रहे हैं तो हमारी पीडीएफ से आप पढ़िए। तो पहला different mark, different exams, marks in different exam. तो पहले मैंने बताया कि भैया आप मोटिवेट हो लो पहले कि हमें जीए क्यों पढ़ना है, ठीक दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अब दूसरा क्वेश्चन जो बच्चे सबसे ज्यादा पूछते हैं कि कितने मार्क्स की जीए हम पढ़ें, कितने मार्क्स दोस्तों। देखो एज अ टीचर मैं आपसे बोलूंगा कि आपको सिक्स मंथ का सिक्स मंथ का आपको करंट अफेयर्स पढ़ना चाहिए अच्छे से। सिक्स मंथ आपके लिए दोस्तों हो जाते हैं काफी। लेकिन एक्चुअली दोस्तों पता है कि जब हम बैंक एग्जाम की तैयारी करते हैं तो हम अपने टीचर से ज्यादा हम सुनते हैं किसकी, अपने साथ वालों की। जिसमें आपको एग्जाम्पल देना चाहता हूं, एग्जाम्पल सुनना। देखो अगर इस बार हम बात करते हैं आपसे आईबीपीएस आरआरबी की दोस्तों, सुनना बहुत ध्यान से। अगर इस बार हम जो आपका लास्ट एग्जाम हुआ है, अगर हम पीओ और क्लरिकल की बात करें दोस्तों, तो इन दोनों ने चार चार मंथ या ऐसे ही पूछा क्वेश्चन, ज्यादा नहीं लंबा पूछा।
और दोस्तों अगर हम बात करते हैं इस बार आईबीपीएस पीओ की, है ना, तो इसने तो तीन मंथ में कहानी खत्म कर दी दोस्तों। पीओ की हम बात कर रहे हैं तीन मंथ में, ठीक। क्लरिकल में भी सेम ऐसा ही था, चार मंथ तक पूछा था ये, ठीक है। ये चार तीन मंथ में एग्जाम से आगे बोल रहा हूं, ठीक है, ध्यान देना। लेकिन State Bank of India clerical की बात करें दोस्तों, या एसबीआई पीओ की बात करें, इस बार हम पीओ की बात करें और क्लर्क की बात करें दोस्तों, तो एसबीआई क्लरिकल ने सिक्स टू सेवन मंथ पूछ लिया था, और जो बच्चे एग्जाम देने के लिए जा रहे थे उन्होंने दो या तीन मंथ पढ़ाई था एग्जाम के आसपास, पेपर खराब हो गया। Same State Bank of India PO ने भी किया, ये six to seven month cover दोस्तों कर रहा था। अब आप मुझसे पूछेंगे सर क्या सात मंथ पढ़ना है? नहीं, सात, एक दो क्वेश्चन तीन क्वेश्चन आ जाते हैं, तो आइडियली आपको छह मंथ पढ़ना होता है एग्जाम से पहले का, छह मंथ। तो दोस्तों अगर आप इस साल की बात करते हैं, फरवरी आपका चल रहा है, फरवरी मार्च अप्रैल मई जून जुलाई, यानी कि आपका समय शुरू हो चुका है जीए पढ़ने का। आप जो भी एग्जाम दोगे भविष्य में दोस्तों, एग्जाम का पैटर्न ऐसा होने वाला है कि एक एक मंथ में प्री मेंस के एग्जाम होंगे। That time पर आप जीए पढ़ नहीं पाओगे, नंबर कम आएंगे, एग्जाम में सिलेक्शन नहीं होगा आपका फिर। तो आपको छह मंथ की पढ़ाई करनी है, इतना आप मान के चलिए। हाँ, मैं ये बोल सकता हूं दोस्तों कि जो ये <coughs> छह मंथ है, तीन मंथ और तीन मंथ इसे डिवाइड कर लो, ये एग्जाम के पास के तीन मंथ हैं और ये उसके बाद तीन मंथ हैं। तो आपके एग्जाम में आप मान लो कि दोस्तों सिक्सटी फोर्टी का रेशियो हो सकता है या सेवेंटी थर्टी का रेशियो भी हो सकता है। मतलब कि जो एग्जाम के पास के तीन मंथ होते हैं वो आपके ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, और जो उसके बाद उसके पहले के तीन मंथ हैं उससे भी क्वेश्चन बनेंगे, बट उतने क्वेश्चन नहीं बनते हैं। तो ये चीज पर आपको थोड़ा सा मतलब रिलैक्स आप हो सकते हो कि यार अगर हम एग्जाम के पास के तीन मंथ बहुत अच्छे से पढ़ लें तो हमारे मतलब सिक्सटी परसेंट क्वेश्चन हो सकते हैं, बट वो भी एक तुक्का है दोस्तों, एग्जामिनर का कुछ पता नहीं वो क्वेश्चन कहां से पूछ ले। तो कितना पढ़ना है, तो आइडियली छह मंथ आपको पढ़ना होता है, ये समझ लें आप दोस्तों, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब तीसरा पॉइंट दोस्तों क्या है यहाँ पे, तीसरा पॉइंट है how to prepare current affairs, यानी current affairs को हम तैयार कैसे करें, तैयार कैसे करें। चलिए वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन उसके पहले हम थोड़ा बात कर लेते हैं सोर्सेस कि current affairs के सोर्सेस क्या हैं, पहले मैं ये बताऊंगा, फिर मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे प्रिपरेशन कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। देखिए मैं आपको बड़ी ईमानदारी के साथ और पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ ये बोलना चाहूंगा दोस्तों, सिक्स फोर्टी फाइव ए एम पे हमारी डेली current affairs दोस्तों क्लास आती है, डेली current affairs. तो आपको इस क्लास को फॉलो करना है दोस्तों सिक्स फोर्टी फाइव पर। आप ये क्लास करेंगे तो आपके डेली बेसिस पर current affairs आपको क्लियर तैयार होता जाएगा, ठीक है। इसका मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड करता हूं, तो आप पीडीएफ से रिवीजन दोस्तों कर सकते हो, ठीक है।
तो current affairs के सोर्सेज मेरा एक 645 पे दोस्तों। दूसरी बात, अगर हम बात करते हैं इसके एमसीक्यूज के लिए तो वो हमारी वेबसाइट की बातें हैं, वो हम कहीं और कर लेंगे, तो अभी यहाँ पे नहीं। तो आपको हमारा 645 पर डेली करंट अफेयर्स वीडियो देखना है दोस्तों। इसके अलावा इसके अलावा अगर आपने फिजिक्स वाला एप्लीकेशन पे हमारे कोर्सेज परचेस किए हुए हैं तो आपको हमारा जो बैंकिंग अवेयरनेस है दोस्तों, बैंकिंग अवेयरनेस वो आपको वहां से कंप्लीट कर लेना है। और जब भी आपके एग्जाम्स आएंगे तो एग्जाम से पहले हम क्रैश कोर्स लेके आते हैं दोस्तों। जिन बच्चों ने क्रैश कोर्स पहले हमारा किया हुआ है वो आपको बता देंगे, हम बहुत डीप में क्वेश्चन लेके जाते हैं। तो कहने का मतलब एग्जाम के टाइम पर हमारे कोर्सेज आएंगे दोस्तों, और एग्जाम के टाइम पर आ, मतलब हम वो आपको रिवीजन करवा देते हैं, लेकिन आपको कैसे अपने से पढ़ाई करनी है। तो सोर्सेस की बात करें गाइस तो 645 पर Banking Wallah, तो हमारा चैनल है Banking Wallah, तो Banking Wallah चैनल पे आइए दोस्तों और डेली ये क्लास करिए, ठीक है। बैंकिंग अवेयरनेस हम कहां से करेंगे, तो हम फिजिक्स वाला एप्लीकेशन पे जाके हमारे MAHAPACK या फाउंडेशन कोर्स को इनरोल कर लीजिए, वहां से आपको बैंकिंग अवेयरनेस पढ़ा दिया जाएगा। Current Affairs के लिए अभी हम बैच लाएंगे, क्योंकि कोई एग्जाम नहीं है तो अभी हम उसकी बात भी नहीं करेंगे, ठीक है दोस्तों। अच्छा, तो ये तो हमने सोर्स की बात कर ली दोस्तों, अब हमें कैसे पढ़ना है उसकी बात कर लें, ठीक है, how to prepare दोस्तों। तो बड़े सिंपल सी बात है, जैसे फॉर एग्जाम्पल मंडे, ठीक, मंडे को मैंने आपको पढ़ाया दोस्तों current Affairs, ठीक, आपने वीडियो देखी, उसके बाद जब आप रात में सोने में जाएं तो आप उसका पीडीएफ दोस्तों पढ़कर सोइए, रिवाइज करके। जब आपका दोस्तों ट्यूसडे हो जाए ना, ट्यूसडे, तो आप एक काम कीजिए, ठीक, आप पहले ट्यूसडे में सुनो ध्यान से, मंडे वाला पीडीएफ एक बार सरसरी निगाह से दोहरा लीजिए और then आप ट्यूसडे वाला current Affairs अच्छे से पढ़िए। फिर दोस्तों वेडनेसडे की बात करें तो वेडनेसडे पे आप क्या करें, आप पहले मंडे then Tuesday इसका पीडीएफ रिवाइज करिए अच्छे से दोस्तों, क्योंकि आपने इसे टू टाइम थ्री टाइम पढ़ लिया है तो आप बड़ी तेजी से रिवाइज कर लोगे, बस देखोगे याद आ जाएगा। और फिर आप वेडनेसडे का पीडीएफ रिवाइज कीजिए, ठीक दोस्तों। नेक्स्ट थर्सडे आ गया आपका, तो थर्सडे में क्या करें आप, आप पहले Monday then Tuesday then Wednesday then Thursday पढ़िए, पीडीएफ आप पढ़िए। सेम ऐसे फ्राइडे पढ़िए, सेम ऐसे शनिवार पढ़िए दोस्तों। आपको लग रहा होगा कि ये बहुत ज्यादा हो रहा है, बिल्कुल नहीं दोस्तों, इतनी बार आपका रिवीजन हो जाता है ना कि आप बहुत जल्दी जल्दी इन सबको खत्म कर सकते हो। हाँ, इसको डीप में पढ़िए। तो जब आपका शनिवार तक हो जाए दोस्तों तो संडे को एक घंटा निकालिए और फिर से पूरा रिवाइज कर लीजिए। यकीन मानिए गाइस, ये मैं करता था और इससे बहुत फायदा मिलता है। यानी कि आपने डेली रिवाइज किया दोस्तों और आपने वीकली रिवाइज किया, और एक महीने में चार वीक होते हैं दोस्तों, तो पहला वीक, दूसरा वीक, तीसरा वीक, चौथा वीक, कॉन्टिन्यूस एक काम कीजिए। यानी आपने डेली रिवाइज कर लिया, वीकली रिवाइज कर लिया। अब जब महीने का लास्ट आए दोस्तों तो एक काम कीजिए, सारे पीडीएफ को आप, जैसे फॉर एग्जांपल मंथ का लास्ट है, आप, आप एक काम कीजिए, मंथ के लास्ट का मतलब अगले महीने के एक दो तारीख, आप एक और दो ये डेट निकाल लीजिए कि हमें पूरे मंथ का रिवीजन करना है।
और यकीन मानिएगा इस दो दिन में आप पूरे मंथ का रिवीजन आराम से कर लोगे, क्योंकि आपने मल्टीपल टाइम पीडीएफ को रिवाइज किया हुआ है और इससे आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। और जब कॉन्फिडेंस बढ़ेगा दोस्तों तो आप अच्छे नंबर लेकर एग्जाम में जरूर आओगे। आपको बस सबसे आगे रहना है, ये आप समझो। तो रिवीजन हम कैसे करें दोस्तों, वो मैं आपको समझा रहा था यहाँ पे कि आप रिवीजन करते चलिए, ठीक है। रिवीजन सबसे बड़ी चीज है current affairs क्रैक करने का दोस्तों। चलिए, तो ये तो हमने बता दिया कैसे पढ़ें और कहां से पढ़ें current affairs. दोस्तों आगे बढ़ते हैं, अब हम बात करेंगे सिलेबस की। तो current affairs का एग्जैक्टली सिलेबस क्या होता है और अगर हमें बैंक एग्जाम क्रैक करना है या कोई भी एग्जाम क्रैक करना है तो क्या सिलेबस एग्जैक्टली हमें फॉलो करना चाहिए दोस्तों। देखिए, तो सबसे पहले हम बात करेंगे सिलेबस की। आपके सामने सिलेबस दिखाई पड़ रहा है, report indices, appointment, banking finance economy news, government scheme news, sports news, MOUs. MOU का मतलब होता है मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, मतलब एग्रीमेंट की बात हो रही है, ठीक है। नेशनल न्यूज दोस्तों, international news, books and author, science and technology, state news, places. Place का मतलब दोस्तों, जैसे आज ही हमने आपको पढ़ाया कि हमारे देश में कर्नाटका में पूरे एशिया का सबसे बड़ा हेलीकॉप्टर मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी को बनाया गया दोस्तों, है ना। तो कहां बनाया गया, ऐसे क्वेश्चन बनते हैं आपके। जैसे केरला दोस्तों अपने स्टेट में तिरुवनंतपुरम और कोच्चि में ग्रीन हाइड्रोजन हब बना रहा है, तो कहां पे, तो प्लेस पर ऐसे क्वेश्चन दोस्तों बनते हैं, ठीक है। दोस्तों नई कमेटी की बात कर लें, अगर हम समिट की बात करें, जी ट्वेंटी समिट है ना, एस सी ओ समिट, हमेशा इस साल तो न्यूज़ में है ही है समिट वमिट, तो कैसे क्वेश्चन बनेंगे वो सब मैं आपको बोलता रहता हूं हमेशा, ठीक है दोस्तों। फेस्टिवल्स, ठीक, days and theme and obituaries, यानी इतनी तो दोस्तों हमारे पास सिलेबस है, ठीक है। तो पहले मैं आपको ये बताऊंगा किसी भी एग्जाम में सबसे ज्यादा क्वेश्चन कहां से बनते हैं, ठीक है दोस्तों। देखिए, तो आपके सबसे ज्यादा क्वेश्चन बनते हैं बैंकिंग फाइनेंस से, यानी पहले नंबर पे सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज मेरे हिसाब से सबसे इंपॉर्टेंट। दूसरे नंबर पे रिपोर्ट और इंडिसेस को मैं दूंगा। तीसरे नंबर पे गवर्नमेंट स्कीम्स, गवर्नमेंट स्कीम्स। चौथे नंबर पे अपॉइंटमेंट दोस्तों। अगर जैसे आप एसबीआई क्लरिकल की बात करिए, हाँ, या जिसमें 50 या 60 नंबर की चीजें आती है, उसमें 3 से 4 क्वेश्चन आते हैं अपॉइंटमेंट से। अगर आपने ये सेक्शन से पढ़ लिया, 3-4 नंबर आपके हाथ में होते हैं दोस्तों, ठीक है। उसके बाद मैं दूंगा पांचवा नंबर नेशनल न्यूज को दोस्तों, पांचवा नंबर। एक बार और देख लेते हैं आगे। छठवां नंबर मैं दूंगा प्लेस को, सातवां नंबर मैं दूंगा समिट को दोस्तों, ठीक है। आठवां नंबर मैं दूंगा स्पोर्ट्स को, नौवां नंबर मैं दूंगा आपका बुक्स एंड ऑथर को, दसवां नंबर मैं दूंगा एमओयूज को, ग्यारहवां नंबर मैं दूंगा स्टेट न्यूज़ को, बारहवां नंबर दूं, बारहवां नंबर मैं इंटरनेशनल न्यूज़ को दूंगा, तेरहवां नंबर साइंस एंड टेक्नोलॉजी को दूंगा दोस्तों, चौदहवां नंबर कमेटी को दूंगा मैं। ये नंबर का मतलब क्या है? एक नंबर का मतलब सबसे ज्यादा क्वेश्चन आने की उम्मीद है, दो नंबर का मतलब उसके बाद इंपॉर्टेंट, उसके बाद ये नंबर इस तरह मैं दे रहा हूं, ठीक है। फेस्टिवल भी इंपॉर्टेंट है गाइस, यहां से भी क्वेश्चन बनते हैं। Days and theme, days and theme दोस्तों कुछ लोग बोलते हैं कि ये स्टैटिक जे का पार्ट है, मैं बोलता हूं ये current Affairs का पार्ट है। डेज एंड थीम हालांकि पिछले दो साल से एग्जाम में नहीं आ रहे हैं बहुत ज़्यादा, लेकिन दोस्तों एग्जाम में ये आ सकते हैं। अब ये आपके ऊपर, आप पढ़ते हो कि नहीं पढ़ते हो, ये पहले आ चुके हैं एग्जाम में, अब ये आजकल नहीं आ रहे हैं बट आ सकते हैं एग्जाम में। तो डेज एंड थीम में हमेशा क्वेश्चन वही पूछता है जो करंट में है आपका दोस्तों, ठीक है, जो करंट में, इसको थोड़ा ध्यान देगा मेरी बात को। ऑबिचुरीज का मतलब किसी की मृत्यु हो गई किसी फेमस पर्सनालिटी की। तो ये तो मैंने आपको सिलेबस दिखाया क्योंकि बहुत सारे बच्चों को सिलेबस नहीं पता है। अब हम आते हैं अपने मेन मुद्दे पर, और हमारा मेन मुद्दा क्या है, how to make notes. अगर हम अपने हाथ से नोट्स बना रहे हैं तो हमें नोट्स कैसे बनानी चाहिए ताकि कम से कम टाइम पे हमको अफेक्टिव नोट मिल जाए। दोस्तों देखिए, मैं भी आपकी तरह पढ़ाई करता हूं आज भी, और यहां पर आपको एक पेज दिखाई पड़ रहा होगा दोस्तों, ठीक है। इस पेज में यहां पे थोड़ा डार्क साइड है, मैं एक्सप्लेन कर दूंगा क्या है दोस्तों। अगर आप इस पेज को ध्यान से देखिए, लिखा हुआ है पहले क्या, सबसे ऊपर लिखा हुआ है अपॉइंटमेंट नेशनल, और यहां पे लिखा हुआ है एक से लेके दस पेज, अपॉइंटमेंट इंटरनेशनल ग्यारह से लेके बीसवां पेज, ठीक। अवार्ड्स एंड ऑनर दोस्तों, ये सॉरी बुक्स एंड ऑथर, ये है इक्कीसवें पेज से तीसवां पेज, अवार्ड्स एंड ऑनर इकतीसवें पेज से चालीसवां पेज, स्पोर्ट्स इकतालीस से लेके साठ पेज, कमेटी इकसठ से लेके सत्तर पेज, समिट इवेंट मीटिंग इकहत्तर से लेके नब्बे पेज। ये मैंने पेज क्यों लिखा हुआ है दोस्तों यहां पे, तो मैं कैसे पढ़ाई करता था दोस्तों मैं आपको वो बता रहा हूं। तो सबसे पहले मैं करता करता मैंने एक कॉपी ले ली दोस्तों, ठीक, और उस कॉपी पे आके दोस्तों मैंने क्या किया, जो आपको देखिए यहां पे दिखाई पड़ रहा है, अच्छा ये कॉपी नहीं है, दूसरी कॉपी है ये दोस्तों, देखिए एक कॉपी ली मैंने रजिस्टर मैंने, और पहले पेज पे मैंने इस तरह से डेटा लिख दिया कि कौन सा टॉपिक किस पेज पर है दोस्तों। तो देखो इसमें मुझे फ़ायदा क्या होता है दोस्तों, तो जब मुझे पीडीएफ मिल जाती है या मैं क्लास देखता हूं, जैसे हुआ है दोस्तों अपॉइंटमेंट है, तो आपको पता है कि डेली बेसिस पर दो से तीन न्यूज़ तो आती हैं, है ना। अगर हम डेली पीडीएफ से पढ़ेंगे तो उसकी दिक्कत क्या होती है, अपॉइंटमेंट पढ़ा, अपॉइंटमेंट पढ़ा, मतलब अगर मुझे केवल और केवल केवल भाई सर ने मुझसे क्या बोला, सर ने मुझसे बोला, सर ने मुझसे बोला तो मेरे सर ने कि देखो भाई अपॉइंटमेंट भी इंपॉर्टेंट है, है ना। तो मैं चाहता हूं कि यार मुझे केवल इसका रिवीजन करना है तो मेरे पास ये डेटा एक साथ रहे। अगर मैं देख रहा हूं कि यार बैंकिंग फाइनेंस इकोनॉमी न्यूज सबसे इंपॉर्टेंट है और मुझे इसका रिवीजन एक साथ करना है, तो इसलिए ये फायदा करता है इस तरह की नोट्स दोस्तों। तो सबसे पहले क्या होता है दोस्तों, आप एक इंडेक्स बनाइए और इंडेक्स में जैसे मैंने क्या बोला कि जैसे मान लो फॉर एग्जांपल आपका पहला अपॉइंटमेंट है तो एक से लेके दस पेज तक आपने क्या डाल दिया, अपॉइंटमेंट। यानी जब भी आप न्यूज़ पढ़िए, जब भी आपके अपॉइंटमेंट वाले पॉइंट आए तुरंत देखिए और उधर जाकर मतलब पहले पेज पे आके नोट कर लीजिए। मेरी बात समझ आ रही है आपको? मैंने क्या बोला आपसे, आप डेली पीडीएफ पढ़िए तो जिस सेक्शन की न्यूज़ आपको मिलती है उस सेक्शन पे जाके, उस सेक्शन पे जाके, उस सेक्शन पे जाके, जैसे फॉर एग्जांपल एमओयू, मुझे न्यूज़ मिली एमओयू की और ये 130वें पेज पे है दोस्तों, है ना। तो मैं गया 130वें पेज पर और जाके मैंने क्या किया, वहां पे न्यूज़ को लिख लिया। अच्छा एक बात और, तो ध्यान दो, इसको बनाने से पहले आपको एक काम करना पड़ेगा, आपको हर पेज पे जाकर आपको पेज नंबर डालना पड़ेगा। देखो मैं डाला हुआ है, शायद आपको दिखाई ना पड़े यहां से, मैंने यहां पेज नंबर डाले हुए हैं हर पेज पर। ये पेज नंबर आपको अपने हाथ से डालने पड़ेंगे, पहले डालने पड़ेंगे। पहले सारे पेज पे पेज नंबर डाल लीजिए, उसके बाद आप पेज नंबर डाल देंगे तो आपको ये फायदा रहेगा इस तरह लिखने का दोस्तों, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल दोस्तों, आपने सुना कोई गवर्नमेंट स्कीम्स, अब गवर्नमेंट स्कीम्स आपने देख लिया तो आप जाएंगे 175 पेज पर और वहां पे जाके आप नोट कर लेंगे। तो इससे फायदा ये मिलता है दोस्तों कि आपके पास अपने हैंड राइटिंग में नोट्स हो जाएगी और वो भी नोट्स टॉपिक वाइज होगी। यानी गाइस कहने का मतलब कि आपको जो टॉपिक रिवीजन करना है आप उस टॉपिक को रिवीजन करिए, अपने हिसाब से करिए। तो current affairs Ki notes कैसे बनाए, तो मैं आपको ये समझा रहा था कि पहले आप एक काम कीजिए, सिलेबस लिख लीजिए, एक कॉपी लीजिए, फिर उस कॉपी के हर पेज पे ये नंबर लिख लीजिए, पेज नंबर एक से लेकर दस पेज तक हम केवल पढ़ेंगे, अपॉइंटमेंट लिखेंगे। ग्यारह से लेकर बीस पेज तक हम पढ़ेंगे बुक्स एंड ऑथर, है ना। तो इस तरीके से आप पेज छोड़ दें पूरा और जब भी न्यूज़ मिलती आ रही है उसमें लिखना शुरू कर दें, तो काफी अच्छी नोट्स आपके हाथ में दोस्तों आ जाएगी। अच्छा अब दोस्तों न्यूज़ हम लिखते कैसे, जो आप न्यूज़ लिखते हो ना अपने हाथ से, वो कैसे लिखते हो, तो मैं आपको एक सिंपल सा तरीका दिखाता हूं। देखो रिपोर्ट इंडिसेस रैंकिंग दोस्तों, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल हम नोट्स बना रहे हैं, अब सर ने आज क्या पढ़ाया, सर ने आज पढ़ाया कि prime minister Narendra Modi has emerged as the world most popular leader with an approval rating of 78%। ये हमारा पहला पेज हो गया। फिर सर ने क्या पढ़ाया कि रिपोर्ट का नाम ये है दोस्तों, पब्लिश बाय ये है दोस्तों, ठीक। फिर सर ने क्या पढ़ाया, ये सब पढ़ा दिया था डेटा। फिर सर ने क्या पढ़ाया कि भाई टॉपिक कौन है। अब इतनी बड़ी इंफॉर्मेशन है, अब आपको कैसे लिखना देखिए दोस्तों, तो रिपोर्ट और इंडिसेस की बात है, आप तुरंत कहां जाइए, आप जाइए अपने इंडेक्स पर, यहां पर, और आप देखिए कि रिपोर्ट इंडिसेस कहां पर है दोस्तों, तो ये आपका 131वें पेज पर है। आप उस पेज पर चले जाओ और अब आप नोट्स लिखना शुरू कर दो। कैसे, देखो यहां पे देखो, तो मैंने क्या किया दोस्तों, मैंने इसी इंफॉर्मेशन को इस तरह लिख दिया केवल। देखो रिपोर्ट का नाम क्या है, तो global leader approval rating release by the Morning Consult, top by the PM Modi, and approval rating 78%। Number two पे कौन, नंबर थ्री पे कौन, नंबर फोर पे कौन, नंबर फाइव पे कौन, यानी पांच पॉइंट में मेरी इतनी बड़ी इंफॉर्मेशन कंप्लीट हो गई।
और सारी इंफॉर्मेशन मैंने कवर कर दोस्तों, यानी कि इन इंफॉर्मेशन को छोटे से छोटे फॉर्म में लिखिए, लेकिन ध्यान रखें कि सारी इंफॉर्मेशन आपकी कवर होनी चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल दोस्तों, हम बात करते हैं अपॉइंटमेंट की। अब हमारे पास एक इंफॉर्मेशन है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अपॉइंट किया है वी रामचंद्रा को as a member of the advisory committee of the SIFL। तो मुझे करना क्या है, मैं तुरंत कहां जाऊंगा, मैं जाऊंगा इंडेक्स पर अपने, ये रहा इंडेक्स, और यहां पर अपॉइंटमेंट नेशनल, यानी मैं पहले पेज खोलूंगा और पहले पेज में कैसे लिखूंगा, देखो कैसे लिखूंगा, देखो यहां पे कैसे मेरी हेडिंग होगी। तो एक साइड में मैंने एक साइड में मैंने डाल दिया अपॉइंटेड पर्सन का नाम और एक साइड में उनकी पोस्ट, ठीक। तो वी रामचंद्र अपॉइंट हुए है ना, ये क्या अपॉइंट हुए हैं, member of the advisory committee of the SERI, सही, ठीक है। अगर कुछ मान लो नोट है, जैसे इन्हें किसने अपॉइंट किया, आरबीआई ने, तो appointed by Reserve Bank of India. तो ये एक इंफॉर्मेशन हमारी हो गई। अब दूसरी इंफॉर्मेशन जो मिलेगी उसके नीचे लिख देंगे अगर। तो कहने का मतलब छोटे से छोटे तरीके में लिखिए। जैसे फॉर एग्जांपल दोस्तों, अगर हम बैंकिंग फाइनेंस की बात करें तो हमें क्या करना होगा, हम पहले कहां जाएंगे, हम पहले जाएंगे अपने इंडेक्स में, हम देखेंगे कि भाई बैंकिंग फाइनेंस कौन से नंबर पे है, 190वें नंबर पे है, ठीक है। हम वो पेज खोल लेंगे। अब देखिए, तो बैंकिंग फाइनेंस में हमारे पास एक इंफॉर्मेशन है दोस्तों, जैसे ये HDFC bank partner with the NITI, यानी HDFC bank ने NIIT से एग्रीमेंट किया, नीट से एग्रीमेंट किया, ठीक। अब ये है पूरी इंफॉर्मेशन कि भैया HDFC bank है वो नीट से एग्रीमेंट कर रहा है, क्यों कर रहा है, इन्हें स्किल्ड लोग चाहिए, ये सब लिखा हुआ है। फिर इतना बड़ा इंफॉर्मेशन है, तो मैं इस और देखो ये देखो, तो मैं इस इंफॉर्मेशन को शॉर्ट में कैसे लिखूंगा, देखो न्यूज, HDFC bank ने NIIT से एग्रीमेंट किया, क्यों किया, रीजन क्या था, by training of the skilled virtual relationship management professionals. Note क्या है देखो, अब नोट में मैंने लिखा है कि who is eligible, any graduate, post graduate with 0 2 years. मतलब मैंने पूरी इंफॉर्मेशन को 3 लाइन में खत्म कर दिया दोस्तों। तो ये मैं आपको अच्छा और रुक जाओ, और रुक जाओ। अब चौथी इंफॉर्मेशन कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने मॉनेटरी पेनाल्टी लगाई है 3 बैंक के ऊपर, ठीक है। तो मेरी दूसरी इंफॉर्मेशन, तो मैं फिर कहां जाऊंगा, देखिए मुझे याद है कि 190 पेज पर क्या है, 190 पेज पे मेरा क्या है दोस्तों, देखो रिपोर्ट इन बिजनेस फाइनेंस। तो मैं एक इंफॉर्मेशन लिख चुका था, अब उसके नीचे मेरी दूसरी इंफॉर्मेशन। अब दूसरी इंफॉर्मेशन क्या है दोस्तों, यहां पे देखिए, तो दूसरी इंफॉर्मेशन है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने 3 बैंक पर पेनाल्टी लगाई है। कुछ करना नहीं है आपको दोस्तों, देखो यहां पे आप सीधे लिखो भैया पेनाल्टी अमाउंट कौन सा बैंक है, पेनाल्टी अमाउंट कौन सा बैंक है, पेनाल्टी अमाउंट कौन सा बैंक है, काम खत्म आपका, ठीक। हाँ, अगर आपको इसमें नोट डाउन करना है तो लिख लेना कि भैया बैंकों पर पेनाल्टी लगती है बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट पर, और कंपनी पर पेनाल्टी लगती है payment and settlement system act पर। ये दो पॉइंट और ऐड कर देना, न्यूज़ तुम्हारी पूरी दोस्तों। जैसे फॉर एग्जांपल एक इंफॉर्मेशन कि भैया रेलटेल को दो सौ तिरपन दशमलव पैंतीस करोड़ मिले हैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से। क्यों मिले हैं? एटीएम के नेटवर्क के लिए। अब ये इंफॉर्मेशन देखो दोस्तों, इतनी बड़ी, पहले इतना पॉइंट लिखा हुआ है, फिर इतना पॉइंट लिखा हुआ है, है ना। तो मैंने क्या किया, मैंने एक पेज खोला, ठीक, वही बैंकिंग फाइनेंस वाला तीसरी न्यूज़, और एस बी एग्रीमेंट किसके बीच में हुआ है, एसबीआई और रेलटेल के बीच में। क्यों हुआ है भाई? क्योंकि रेलटेल फोर जी कनेक्शन देगा पंद्रह हजार एटीएम को स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के। टोटल कॉस्ट है 253.35, मतलब एसबीआई ये पे करेगी रेलटेल को, और टाइम पीरियड पांच साल के लिए। तो मैंने बिल्कुल शॉर्ट कर दिया। तो बस यही चीज करनी है दोस्तों आपको। तो I hope दोस्तों कि इस क्लास को आपने गंभीरतापूर्वक लिया होगा, और जिन बच्चों को डाउट है कि current affairs Ki Notes कैसे बनाएं, शायद आपके डाउट यहाँ पे क्लियर हो जाएंगे। इस वीडियो के नीचे दोस्तों आप मुझे कमेंट करेंगे, बताएंगे कि वीडियो आपको कैसा लगा। कुछ और आपके डाउट हो तो आप अपने क्वेश्चन पूछ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, हमेशा मोटिवेट रहिए, हमेशा पॉजिटिव रहिए और हमेशा अपने माता-पिता का सम्मान करिए। ठीक दोस्तों, थैंक यू सो मच। आपका दिन मंगलमय हो। थैंक यू दोस्तों।